हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। Let's learn language में आप सभी का स्वागत है। आज फिर से मैं आपके सामने एक नया विषय लेकर आई हूँ, विशेषण और विशेष्य। मैंने आपको ये सरल से सरल विधि में समझाने की कोशिश की है कि विशेषण क्या होता है और विशेष्य क्या होता है। समझाने की तो बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं, लेकिन सरल विधि बहुत मतलब कंफ्यूजन बहुत हमेशा ही बना रहता है कि विशेष्य क्या है। विशेषण तो लोग फिर भी पहचान लेते हैं, लेकिन विशेष्य नहीं समझ पाते हैं, कंफ्यूज रहते हैं। तो आइए पहले हम विशेषण और विशेष्य की परिभाषा जानेंगे और फिर उसके बाद उनके कुछ उदाहरण भी देखेंगे। ठीक है, अब देखिए विशेषण, विशेषण क्या है, visheshan ki paribhasha क्या है। संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता, ध्यान रख, ध्यान दीजिएगा, संज्ञा अथवा सर्वनाम मतलब किसी का भी नाम, किसी भी संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की जो भी विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं वही विशेषण कहलाते हैं। जैसे बड़ा, अब देखिए इसमें विशेषता किस किस तरह की होती है, गुणवाचक, दोषवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक। ठीक है, अब इसमें जो गुण है वो उसके स्थान पे बड़ा, आपका बड़ा जो है वो गुणवाचक है। दोष काला, अगर हम काला बोलते हैं तो थोड़ा सा हमें उसमें बहुत अच्छा नहीं लगता। अगर हम सफ़ेद रंग बोलते हैं तो वो अच्छा, वो गुण है, लेकिन कहीं भी अगर हम काला बोल देते हैं तो काला थोड़ा सा दोष में आ जाता है। ठीक है, ऐसा संख्यावाचक, अब देखिए संख्यावाचक दो है ना, जैसे हमने बोला दो, आ, हमारे पास दो क्या है, दो वस्तुएं हैं एक जैसी। ठीक है, तो दो जो है वो संख्यावाचक है और वही विशेषता है। फिर परिमाण, परिमाण का क्या मतलब है, किलो, मतलब परिमाण का मतलब होता है नाप तोल से संबंधित। ठीक है, लीटर, किलो और लीटर आपका नाप तोल से संबंधित है, तो ये परिमाण के अंतर्गत आएगा। तो अब इस तरह के विशेषण, इस तरह के शब्द जो होते हैं ये विशेषण ही कहलाते हैं। आइए आगे देखते हैं इनकी विशेष्य की परिभाषा क्या होती है। विशेष्य, ये जो विशेष्य शब्द है, विशेष्य शब्द होता क्या है, विशेष्य विशेष्य सब कहते रहते हैं, लेकिन विशेष्य सबसे सरल तरीका है। विशेष्य मीन्स संज्ञा, संज्ञा जो है वही है विशेष्य। जिस संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं। अब आइए और उदाहरण देखते हैं, आपको बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा, बहुत ही सरल तरीके से आप समझ सकते हैं। उदाहरण देखिए, मैंने चित्र के माध्यम से आपको समझाया है। इसमें है ये क्या बना हुआ है, घोड़ा है। अब घोड़ा ही बताइए आपको, मैंने सबसे पहला नाम लिया घोड़ा। अब ये घोड़ा क्या है, संज्ञा है ना, संज्ञा मीन्स विशेष्य। सबसे पहली लाइन संज्ञा, संज्ञा विशेष्य। घोड़े का नाम मैंने लिया, ये है संज्ञा। संज्ञा आपको तुरंत याद आ गया होगा कि ये संज्ञा है। अब हमने हमने बोला ये विशेष्य है, संज्ञा नहीं है, विशेष्य। अब संज्ञा और विशेष्य में क्या अंतर है? कुछ भी अंतर नहीं है, दोनों ही सेम है। तो अब हम इसकी विशेषता भी बताते हैं। देखिए वाक्य में लिखा हुआ है सफेद घोड़े आकर्षक होते हैं। अब मैंने अगर इस तरह से लिखा है तो घोड़े तो हम पहले ही जान चुके हैं विशेष्य है। अब इस विशेष्य की विशेषता कौन बता रहा है? आकर्षक? आकर्षक होते हैं, लेकिन कैसे? सफेद घोड़े। तो सफेद जो है वो इनकी विशेषता है। सफेद घोड़े, ठीक है, घोड़े कैसे हैं? सफेद, ये इनका गुण है। तो ये हो गया आपका विशेष्य और विशेषण। घोड़े विशेष्य, सफेद विशेषण। आइए इसमें देखते हैं अगला। ये आपका जल दिख रहा है, वो कोई भी जल हो सकता है, समुद्र का हो सकता है, नदी का हो सकता है, लेकिन ये नीला दिख, नीला दिख रहा है ना। अगर हम वाक्य बनाते हैं कि जल नीला होता है या यह जल नीला है, तो जल जो है, पहले नाम तो हमारा जल आया ना, विशेषता बाद में आई। पहले हमें क्या दिखा? जल। अब जल दिखा है तो जल संज्ञा है, यानी कि विशेष्य। अब अगर हमने बोला नीला, तो नीला क्या हो जाएगी? उसकी विशेषता, क्वालिटी, गुण, ठीक है। तो ठीक है, अब हम अगला सेंटेंस इसी में देख लेते हैं। इसमें क्या लिखा है? समुद्री जल खारा होता है, ठीक है। तो अब हमने किसकी विशेषता बताई? जल की ही बताई है, लेकिन जल कैसा है? खारा। अब जल अगर खारा है तो जल जो है वो विशेष, विशेष्य है और खारा विशेषण, ठीक है। अगला देखते हैं। ये देखिए, ये चित्र में आपको क्या दिख रहा है? सबसे पहले क्या नजर आया? आपका नाम किस पर गया? कपड़ा, है ना? क्या आपको कपड़ा दिख रहा है? ठीक है, कपड़ा अगर आपने नाम लिया तो ये क्या हो गया? संज्ञा, इट मीन्स विशेष्य। अब हमने अगर इसका कोई वाक्य बना दिया है, कपड़ा विशेष्य पहले ही आ गया। अब हमको इसका विशेषण ढूंढना है। लाओ, लाओ तो क्रिया हो जाएगी। एक मीटर, एक संख्या मीटर परिमाणवाचक, तो कितने मीटर? एक मीटर। तो इसका विशेषण क्या है? एक मीटर, ठीक है, क्लियर हो गया ना। चलिए आगे आ, अगला उदाहरण देख लेते हैं एक और। ये देखिए, सबसे पहले आपको किसका नाम आ रहा है याद? इस चित्र को देखने के बाद तुरंत आपको चाय याद आई। चाय क्या है? संज्ञा, इट मीन्स विशेष्य, ठीक है। अब विशेष्य है तो फिर अब ये बताइए कि इस विशेष्य की विशेषता क्या होगी? चाय मीठी होती है, विशेषता हो गई। चाय फीकी होती है, विशेषता हो गई, है ना। विशेषता मीन्स विशेषण। अब देखिए यहाँ पर ये दोषवाचक विशेषण है। अगर मीठी में बोलती तो वो गुणवाचक होता, लेकिन यहाँ पर दोषवाचक है क्योंकि वो फीकी है। फीकी चाय तो किसी को पसंद नहीं होती है, इसलिए वो दोष में आ जाती है। कभी-कभी हम लोग देखते हैं ना कि किसी के घर में अगर फीकी चाय होती है तो हम लोग को पसंद नहीं आती, तो हम लोग मतलब उसकी बुराई करने लगते हैं कि अरे चाय कैसी बना दी, अच्छी नहीं है, है ना, मीठी नहीं है, पसंद नहीं आई, तो वो दोष हो जाता है, ठीक है। तो आइए अब हम एक साथ देख लेते हैं इनके उदाहरण। विशेषण और विशेष्य। विशेषण मीन्स विशेषता और विशेष्य मीन्स संज्ञा। संज्ञा या सर्वनाम भी हो सकता है। अगर हम किसी के नाम की जगह घोड़े की जगह बोल दे वह, तो वह भी तो विशेष्य ही है, लेकिन वह क्या है, सर्वनाम, ठीक है। अब देखिए, सफेद घोड़े, खारा जल, एक मीटर कपड़ा, फीकी चाय। ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये बहुत ही बहुत ही आसान तरीके से बताया है। ये बहुत छोटे से छोटा बच्चा भी समझ सकता है और बड़े से बड़े लोग भी समझ सकते हैं जो अपनी कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, उसमें उनको मदद मिल सकती है। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको आगे भी बढ़ाइए और लाइक शेयर भी करिए, subscribe my channel. Okay, thank you.